ग्राम पंचायद रफीक गंच में और एक अन्यव ग्राम मुंगी स्पूर भी समिले थे ग्राम पंचायद रफीक गंच राज़्थानी फोपाल से लगभख 40 किलो मीटर दूर इंदोर हाईवे पर स्थे थे ये ग्राम पंचायद जिला मुख्याल है और जनपत पंचायद सी होर से 6 किलोमीटर की दूरी पर बसा हुआ है ग्राम पंचायद रफिक गंच में कुल 20 वाड है जिनकी कुल जनसंख्या 3,92 है जिसमें 1,614 महिलाई और 1,408 तब पुरुष शामिल है ये बहुत कौरफ की बात है कि इस ग्राम पंचायद में पुरुषों की अपेक्षा महिलाउं की जनसंख्या कहिया दिख है जो की एक सजग प्रियास है ग्राम पंचायद रफिक गंच की पडूसी ग्राम पंचायदों में मोगराफूर, गुड़ भेला और सेवनिय ग्राम पंचायद प्रमुख है यहां की साक्षर्ता 86 प्रतीशत है जो गाउं के लिए गौरवान विल करता है ग्राम में नलजर योजना के तहट सभी घरों में नल लगवाए गए है जिनकी मदद से ग्राम वासियों को स्वच पेजल मुख्या करवाय जा रहा है इसके अलावा गाउं में 32 हैंड पंप और एक ट्यूब वेल है जो की ग्राम पंचायद द्वारा बनवाय गया है गाउं के किसानों त्वारा मुखे रूप से गेहूं, चना, प्याज, लहसुन, सोयाबीन, तूर और मक्के की खेती की जाती है जिनकी सिच्चाई लगफग 150 कूप, 70 ट्यूब वेल, कपिल्थरा योजना के तहट दो कूप और नदी की मदद से होता है नो किलोमीटर की दूरी पर स्थित्सी होर की अनाच मंडी में इसान अपनी फसलों की बिकवाली के लिए जाते हैं गाउं में चार शिक्षण केंद्र और एक आंगनबाडी केंद्र खोले गए है स्थानी प्रशासन द्वारा गाउं में प्रचायद भवन और आंगनबाडी भवन बनवाय गया है संचार, स्वास्त, परिवहन, सड़क जैसी तमाम तरह की सुविधाएं गाउं में उपलब्ध है गाउं में शिक्षा को लेकर लोगों में काफी जाक रुपता है इस गाउं के साथ से आट लोग सरकारी करब चारी है दिलीप सिंग परमार और मान सिंग परमार मधिप्रदेश बिजली विभाग में पदस्त है और पंकच परमार और राहुल परमार इंतोर जैसे महानगर में रहकर उच्च शिक्षा प्राब्ध कर रही है रामय हनुमार मंदेर राम मंदेर और शिव मंदेर है